हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल एजु ओशन पर। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे और आप सभी सेफ्टी का ख्याल भी रख रहे होंगे। सेफ्टी के साथ साथ अपनी पढ़ाई को आप जारी रखिए। चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। आज इस वीडियो में हम बंगाल शैली के विषय में जानेंगे, जो कि आपके सभी आर्ट एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। बंगाल शैली से सभी आर्ट एग्ज़ाम में एक दो क्वेश्चन अक्सर पूछे ही जाते हैं, तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगी, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे इस चैनल पर पढ़ने वाले सभी इम्पॉर्टेंट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बंगाल शैली। बंगाल शैली जो कि 19वीं शती के उत्तरार्ध में कलकत्ता, मुंबई और मद्रास आदि प्रमुख भारतीय शहरों में यूरोपीय मॉडल पर कला स्कूल स्थापित किए गए। रविंद्रनाथ ठाकुर, अवनीन्द्रनाथ ठाकुर, ई वी हैवेल और आनंद कैंटिस कुमार स्वामी ने बंगाल कला शैली के उदय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। बंगाल कला शैली शांति निकेतन में फली फूली, जहां पर रविंद्रनाथ टैगोर ने कला भवन की स्थापना की। धीरे धीरे अंग्रेजी पढ़े लिखे शहरी लोगों की सोच में भारी परिवर्तन आने लगा। शासन के विरुद्ध बढ़ती जागरूकता, राष्ट्रीयता की भावना और एक राष्ट्रीय पहचान की तीव्र इच्छा ने ऐसी कलाकृतियों को जन्म दिया जो पूर्ववर्ती कला की परंपराओं से एकदम अलग थी। तो इसी के साथ चलिए हम शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक बंगाल शैली विस्तार में। जब सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में श्री ई वी हेवेल मद्रास कला विद्यालय के प्रधानाचार्य बने, उसके बाद उन्होंने अठारह सौ छियानवे ईस्वी में संसार भर में सभी लोगों का ध्यान भारत की चित्रकला की ओर आकर्षित किया। कुछ समय पश्चात ये कलकत्ता कला विद्यालय के प्रधानाचार्य बने और यहाँ उनके संपर्क में अवनीन्द्रनाथठाकुर जी आए, जिन्होंने आगे चलकर बंगाल शैली अथवा ठाकुर शैली का सूत्रपात किया। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि बंगाल शैली का सूत्रपात किसने किया, जन्म किसने दिया, तो ठाकुर बंगाल शैली या ठाकुर शैली को अवनीन्द्रनाथठाकुर ने इसका सूत्रपात किया। इसी के साथ आगे और है अवनी बाबू की कला पर पश्चिमी, यूरोपीय, ईरानी, चीनी, जापानी, मुगल तथा अजंता का प्रभाव दिखाई देता था। इन सब के समन्वय से उन्होंने बंगाल शैली अथवा ठाकुर शैली का प्रारंभ किया। बंगाल शैली की विशेषताएं। बंगाल शैली की प्रेरणा के प्रधान स्रोत अजंता, मुगल तथा राजस्थानी चित्र थे। इस शैली पर जापान, चीन, ईरान, यूरोप की कला का भी अप्रत्यक्ष रूप से काफ़ी प्रभाव पड़ा था। इस शैली में सरलता, स्पष्टता तथा स्वाभाविकता दिखाई देती है। कोमल तथा गतिपूर्ण रेखांकन में इसके चित्रकारों ने भारत की प्राचीन चित्रकला तक पहुंचने का प्रयास किया है। इस शैली में अगर रंग योजना की बात की जाए तो इस शैली की रंग योजना कोमल और सामंजस्य पूर्ण रही है। इस शैली के चित्रों में जल रंगों का प्रयोग हुआ है, जिन्हें बहुत से चित्रकारों में वाश पद्धति से भरा है। इस शैली में टेम्परा रंगों का भी प्रयोग हुआ है। इस शैली में प्राचीन, ऐतिहासिक, पौराणिक एवं साहित्यिक विषयों का चित्रण हुआ है तथा सामयिक भारतीय घरेलू जीवन के भी कुछ चित्र बनाए गए हैं, किंतु तत्कालीन राजनीतिक वातावरण का इस शैली पर बिल्कुल भी प्रभाव नहीं दिखाई देता। बंगाल शैली के प्रमुख चित्रकार कौन-कौन से हैं? तो बंगाल शैली के प्रमुख चित्रकार हैं अवनीन्द्रनाथ ठाकुर, नंदलाल बसु, असित कुमार हालदार, क्षितीन्द्रनाथ मजुमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी, अब्दुल रहमान चगुताई, के वेंकटप्पा, शैलेंद्र नाथ डे, समरेंद्र नाथ गुप्ता, शारदा चरण वकील, मुकुल डे, विनोद बिहारी मुखर्जी। ये सभी बंगाल शैली के चित्रकार हैं। आगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, चलिए उनको भी देख लेते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है अक्सर कि बंगाल शैली को किन किन नामों से जाना जाता है, तो बंगाल शैली को ठाकुर शैली, टैगोर शैली, पुनरुत्थान शैली के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल शैली के संस्थापक कौन थे? तो बंगाल शैली के संस्थापक अवनीन्द्रनाथ ठाकुर थे। नेक्स्ट है, बंगाल शैली के प्रेरणा स्रोत कौन थे? बंगाल शैली के प्रेरणा स्रोत श्री ई वी हेवेल थे। नेक्स्ट है, बंगाल शैली की मुख्य प्रविधि या तकनीक क्या है? तो बंगाल शैली की मुख्य प्रविधि वाश पद्धति, जल रंग। नेक्स्ट है, बंगाल शैली के प्रचार प्रसार में किन व्यक्तियों का योगदान था? तो बंगाल शैली के प्रचार प्रसार में श्री ई वी हेवेल, रामानंद चटर्जी, अर्धेंदु कुमार गांगुली, अवनींद्रनाथ ठाकुर।
ने काफ़ी योगदान दिया। नेक्स्ट है, बंगाल शैली पर किन शैलियों का प्रभाव दिखाई देता है? तो बंगाल शैली पर यूरोप, चीन और जापान का प्रभाव दिखाई देता है। फ्रेंड्स, इसी के साथ ये टॉपिक बंगाल शैली कंप्लीट होता है। हम अपने नेक्स्ट वीडियो में बंगाल शैली के सभी कलाकारों के विषय में जानेंगे, एक एक करके जानेंगे। तो वो वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा और ये काफ़ी हेल्पफुल है आप सभी के लिए। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में, ग्रुप्स में शेयर करें। जो भी फ्रेंड्स आर्ट की तैयारी में लगे हुए हैं, आप उनकी सहायता कर सकते हैं इस वीडियो को शेयर करके, और वो आपको धन्यवाद कहेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कुछ अगर प्रॉब्लम है वीडियो में, कुछ कमी रह गई है तो उसको भी कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं कमेंट करके, जिससे हम थोड़ा और सुधार कर सकते हैं। आपका सजेशन हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आप सभी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे स्टॉप करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care and bye bye.